Hello friends, healthy रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे मोदक, फ्राई मोदक बनाएंगे हम। हमने स्टफिंग का सामान लिया है। इसके लिए हमने पांच काजू इसको बारीक काट लिया है, पांच बादाम, बादाम को भी बारीक काट लिया है, छह हरी इलायची, इलायची हम कूट के डालेंगे, दो चम्मच खोया या मावा, एक कटोरी नारियल, हरा नारियल लिया है हमने, इसको कस लिया है, इसका ब्राउन पार्ट अलग करके इसको कस लिया था, एक कटोरी पिसी हुई चीनी या बूरा। स्टफिंग का सामान है ये। ऊपर की परत तैयार करने के लिए दो एक पिंच नमक लेंगे, दो चम्मच घी, एक कटोरी गेहूं का आटा, एक कटोरी मैदा, आधा कप पानी। सबसे पहले हम घी को मेल्ट कर लेंगे। घी मेल्ट हो गया है। बाउल में गेहूं का आटा, मैदा, एक पिंच नमक, घी। घी को हमने इसलिए मेल्ट किया है, इसलिए थोड़ा सा गुनगुना किया है ताकि हमारे मोदक सॉफ्ट बने, कुरकुरे बने। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। इस तरह का हमारा आटा हो जाना चाहिए, ये मुट्ठी बननी चाहिए इस तरह से। अभी थोड़ा थोड़ा पानी डालकर सख्त आटा, पूरी जैसा आटा गूंद करके तैयार करेंगे। डो को हम दस मिनट ढक के रखेंगे ताकि ये सेट हो जाए। इसमें स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। इलायची को हम कूट लेते हैं।
इलायची को हमने कूट लिया है, उसका छिलका अलग कर दिया है। पैन में नारियल डालेंगे। नारियल को एक से दो मिनट भूनेंगे इसको, ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी, जो इसमें पानी होगा वो थोड़ा ड्राई हो जाएगा। इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी, Mawa या खोया, हरी इलायची, बादाम, काजू, सभी को इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है, हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। गैस बंद कर देते हैं और इसको ठंडा करने के लिए एक बाउल में निकाल लेते हैं। डो भी हमारी सेट हो गई है, आटा सेट हो गया है। अब इसको थोड़ा सा मसल के चिकना करेंगे, थोड़ा सा पार्ट लेंगे, बाकी को रख देंगे। इस तरह से एकदम से छोटी पूरी के साइज का हमें पेड़ा लेना है, छोटी पूरी बेलनी है हमको। बाकी को ढक के रख देंगे, एक ले लेंगे। एक चम्मच स्टफिंग लेंगे इस तरह से। अभी क्या करेंगे, यहाँ से उठाएंगे, देखिए इस तरह से इसको दबा देंगे। दूसरी प्लेट भी इस तरह से अंदर की तरफ, इस तरह से, इस तरह छह सात कलियां बना लेंगे इस तरह की।
इस तरह ज्वाइंट कर देंगे इसको यहाँ से इस तरह से। और जो ये साइड की हैं इनको ऊपर उठाते हुए इस तरह से लाते हुए सभी कलियों को ऊपर उठाते हुए इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से हम सभी मोदकों को बना लेंगे। इसको ज्वाइन कर देंगे इस तरह से, इस तरह से। और ये जो किनारे हैं इनको ऊपर इस तरह से पकड़ के इस तरह से थोड़ा ऊपर कर देंगे। सभी मोदकों को हमने बना लिया है। कढ़ाई में हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा गरम हो चुका है। हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। एक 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 करके मोदकों को डाल देंगे इस तरह से। मोदक गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, इन्हें उतार लेते हैं। मोदक हमारे बन करके तैयार हैं। इन्हें आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए और गणेश चतुर्थी पर गणेश जी को भोग लगाइए। हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.